खेत के रास्ते पर हो रहा अवैद कबजा जिलाम रोहा के गाउं असेपुर नाथन गामडी में खेत के रास्ते पर हो रहा है अवैद कबजा आज SDM कार्याले में प्रार्थना पत्र लेकर आई पवन कुमार पुत्र श्री बलवन सिंग और उनके साथ महेंदर सिंग पुत्र श्री फूल सिंग पवन कुमार ने बताया कि हमारी 18 बीगा जमीन गाउं असेपुर नाथन गामडी में है और हमारे खेत के पास ही जै सिंग हमारे रास्ता बं कर दिया है और धमकी दे रहे हैं पवन कुमार ने बताया कि कुछ दिनों पहले हमारे खेतों की पैमाईश भी हो चुकी है फिर भी कबजा नहीं हटा महेंदर सिंग ने बताया कि SDM साहब ने आश्वासन दे दिया है कि जल्द से जल्द आपकी सुनवाई होगी पवन और महेंदर ने कहा कि हमारे साथ न्याय किया जाए कुमार कहां के रहना वाले हैं आप अचे कुछ गाम लेगे हैं खाना कौन सा लगता नुगामा सादा बताया जो डियाम काड़िया ले बाया है कि संबंद माए हमारे खेत पर वो एक चक्रोड आती है उस पर अवैत कबजा कर रखा है गाउं के नहीं उस पर दीवार बना द हससे नहीं हैं यहां और लेकिन अभी कवजया एं अखिन हो गया कि अपराइब लोगा शॉआगे नाम आपका कहा सब्सक्राइबु कि ये 10 ग्रण साय आप आएं किसले आ आए आए जब देगा कि प्लेस्ट उन्नाइक प्रिपेमाइज ओने के बाद कि चकॉरोब अपनी जगए कि यहां नक्से में है तो कि यह पता लग जया है कि अपनी इस्तान से हट कर चल लेकिस अप्लिकेशन देदी आपने क्या बताया साब ने साब ने बताया कि इसकी हम नियमानुसार करवाइब करवाते हैं जो आप जहां आपका खेत है के इसका कम जाए ओस कहते है इसके बाद के पर को यह नकाले हैमारा बूरिंग को अद्वाना के लिएयो एचाहरै आने अ